हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं vishvaa. तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft Word में Track Changes option का इस्तेमाल हम कैसे करते हैं। ठीक है, Microsoft Word पर बेसिक से लेकर एडवांस तक के वीडियोस देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में playlist का लिंक दिया है, वहां से जाकर के आप वो वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि Track Changes option का इस्तेमाल होता क्यों है, मतलब क्यों हमें इसका इस्तेमाल करना चाहिए। ये बेसिकली तब काम आता है जब मान लीजिए कि आप किसी डॉक्यूमेंट में काम कर रहे हैं और आपको वो डॉक्यूमेंट में कुछ अपडेट करना है, लेकिन आप ये कंफर्म करना चाहते हैं, यानी किसी के साथ शेयर करके कंफर्म करना चाहते हैं कि वो जो अपडेट आपने किया है या जो चेंजेस आपने किए हैं वो ठीक है या नहीं, ठीक है, यानी कि रिव्यू करवाना चाहते हैं। तो वो डॉक्यूमेंट जब आप उस किसी थर्ड पर्सन को भेजते हैं तो वो उन चेंजेस को आसानी से देख सकता है उसमें। अभी जब यूज़ करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये होता कहाँ पे है? ये मिलेगा आपको रिव्यू टैब में। ये देखिए, ये है रिव्यू टैब, इस पर क्लिक कर दी, कर दीजिए तो नीचे को बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। अब यहाँ पर देखिए, ये है Track Changes का ऑप्शन, ठीक है। तो जब कर्सर यहाँ पे ले जाएंगे तो ये देखिए लिख करके भी आ रहा है, this is specially useful if the document is almost done and you are working with others, यानी कि जो डॉक्यूमेंट है वो आपका लगभग कंप्लीट हो गया है, लेकिन आप किसी और के साथ का, काम कर रहे हैं and you are working with other to make revision और गिव फीडबैक, कि उसके साथ कुछ रिवीजन करवाना चाहते हैं, मतलब रिवाइज करवाना चाहते हैं डॉक्यूमेंट, या कुछ फीडबैक देना चाहते हैं, दोनों ही सूरतों में वो आपके लिए मददगार, ये ऑप्शन आपके लिए हेल्पफुल होगा, ठीक है। अब चलिए इस्तेमाल करके देख लेते हैं। तो क्या करना है, इस पर ड्रॉप डाउन पे क्लिक करिए और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। हमको पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, यानी कि Track Changes, इस पर क्लिक कर दीजिए तो ये देखिए ये सेलेक्ट हो गया, यानी कि हाईलाइट हो गया थोड़ा सा, ठीक है। अब मान लीजिए कि मैंने ये हेल्प यहाँ पे टाइप किया हुआ है या दिया हुआ है, इसको हमने यहाँ से डिलीट कर दिया, तो यहाँ पे डिलीट नहीं होगा। अभी देखिए क्या होता है, देखिए हम डिलीट कर रहे हैं, ये देखिए हमने इसको डिलीट कर दिया तो इस पर एक स्ट्राइक थ्रू बन करके आ गया, मतलब ये बता रहा है कि ये मतलब वर्ड जो है यहाँ से डिलीट किया गया है, ठीक। उसी तरीके से मान लीजिए कि वॉन्ट की स्पेलिंग में हम कुछ चेंज करते हैं, ठीक है। मान लीजिए कि यहाँ पर डबल एंड लिख देता हूँ, ठीक है। उसके बाद जब यहाँ से हटाता हूँ तो ये देखिए ये स्पेलिंग के एरर बन करके आ गई, ठीक है। उसी तरीके से कॉमा अगर मान लीजिए हम यहाँ पे हटाते हैं, कॉमा हटाते हैं तो ये देखिए कॉमा यहाँ पर रेड से बन करके आ गया, और बगल में देखिए लेफ्ट हैंड साइड में ये लाइन बन करके आ रही है कि इस इस पैराग्राफ में यहाँ यहाँ चेंजेस किए गए हैं, ठीक। तो इससे क्या होगा, अब मान लीजिए कि जब मैं ये डॉक्यूमेंट सेव करके किसी के पास भेजूंगा तो वो इसको ओपन करेगा और देख लेगा कि यहाँ पर इसने ये चीज़ डिलीट की है, यहाँ पर ये स्पेलिंग चेंज की है, यहाँ पर ये कॉमा हटाया है, ठीक है। जो कुछ भी आप चेंज करेंगे, मान लीजिए कि मैं इतना ऑप्शन डिलीट कर रहा हूँ, तो जैसे मैं डिलीट पर क्लिक करूंगा तो ये देखिए यहाँ पर रेड निशान बन करके आ गया, स्ट्राइक थ्रू बन करके आ गया, ठीक है। तो इसलिए यूज होता है ट्रैक ऑप्शन का, Track Changes option का Microsoft Word में।